Hello my dear students, I am Neeraj Kumar Chaudhary और PHYSICS टीचर। बच्चों, एक बहुत ही अच्छा मैसेज देने के लिए मैं आपको आया हूं, क्योंकि दिवाली का टाइम चल रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम होता है एक स्टूडेंट की लाइफ में, इसलिए कुछ आपको समझाना चाहता हूं मैं, एक संदेश है जो देना चाहता हूं। मेरे पिछले 16-17 साल का जो एक्सपीरियंस है iit jee को लेके, उसमें मैंने बहुत ज्यादा बार ये ऑब्जर्व किया है कि दिवाली का टाइम एक स्टूडेंट की लाइफ का बहुत क्रूशियल टाइम होता है, एक टर्निंग पॉइंट होता है जहां पे उसकी जिंदगी, उसकी प्रिपरेशन, उसका भविष्य पूरा मोड़ ले सकता है। और कई बच्चे इस समय में अपने पूरे फ्यूचर को एकदम मोड़ डालते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी पढ़ाई अच्छी नहीं चल रही होती, भाई अप्रैल मई जून में आपके बैचेज स्टार्ट होते हैं, स्कूल स्टार्ट होता है अभी तक, और इस टाइम तक उनको लगने लगता है कि यार कुछ अच्छा चल नहीं रहा है, बढ़िया पढ़ाई नहीं चल रही है, एवरेज से भी नीचे हो रखे हैं, कुछ क्वेश्चन नहीं हो पा रहे हैं, ठीक से क्लास नहीं हो पा रही, बहुत सारी प्रॉब्लम से वो घिर जाते हैं। और इस टाइम तक उस चीज का उनको एहसास होने लगता है कि यार पढ़ाई में कुछ गड़बड़ चल रही है, हमारे जो सपना है iit jee निकालने का सपना है या ये एग्जाम निकालने का सपना है, उस पर खतरा मंडराने लगता है। उनको लगने लगता है यार ऐसे तो बहुत मुश्किल होगा, बहुत मुश्किल है ऐसे होना, तो सिलेबस तो इतना भी नहीं हुआ है, अब आगे जरा सा टाइम बचा है, इसमें क्या करेंगे। तो बच्चों वो स्टूडेंट्स इस टाइम पे आके, दिवाली पे आके पूरे सॉलिड तरीके से पूरा डिसीजन लेते हैं, पूरा सॉलिड माइंड से डिसीजन लेते हैं, एकदम पूरा सीरियस होके कि अब दिवाली है, दिवाली के बाद मैं एक मिनट भी वेस्ट नहीं करूंगा और मार्च अप्रैल तक बिल्कुल रेगुलर पढ़ाई करूंगा, एक भी दिन मिस किए बिना। ये डिसीजन वो दिवाली पे लेते हैं। और पता नहीं इस दिवाली में क्या होता है, साल के इस समय में क्या होता है जिस टाइम दिवाली होती है, दिवाली के बाद लिए गए डिसीजन, यानी कि दिवाली के बाद जो पढ़ाई शुरू होती है वो एक्चुअल में हो जाती है, उसमें बच्चे कर लेते हैं। बच्चे जो दिवाली पे डिसाइड करते हैं ना, पता नहीं क्या है उस डिसीजन में, क्या होता है, वो डिसीजन हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे ऊपर वाला सुन लेता है कि चल तूने अब डिसीजन लिया है, तेरे को तो मैं पढ़ाता हूं अच्छे से। पता नहीं दिवाली में क्या होता है। मुझे कभी-कभी लगता है कि भाई ये मौसम है जो दिवाली के बाद बदलता है। दिवाली के बाद आने वाले 4 महीने ऐसे होते हैं उनमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता, ठीक है ना। सर्दियां आ जाती, बाहर घूमना पसंद नहीं होता, हम चीजों को अवॉइड करके घर में बैठ जाते हैं, टेबल चेयर पे बैठ जाते हैं और कंटिन्यूअस पढ़ लेते हैं। कॉन्सेंट्रेशन भी ज्यादा बनती है इन 4 महीनों में, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। इसीलिए पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड आप कहीं भी देख लो, बहुत पुराने सालों से, बहुत पुराने समय से जब फाइनल एग्जाम होता है तो मार्च अप्रैल में ही होते हैं, सारे बोर्ड मार्च अप्रैल में होते हैं, जितने भी ये एग्जाम्स हैं सब मार्च अप्रैल में प्लान रहते हैं। 99% ऑफ एग्जाम मार्च अप्रैल में होते हैं पूरी दुनिया में।
क्यों है ऐसा? ऐसा इसी वजह से है क्योंकि बच्चों मार्च अप्रैल से पहले के जो चार पांच महीने हैं ना, वो एक स्टूडेंट के लिए बने हुए हैं। स्टूडेंट उन महीनों में बहुत बेहतरीन पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी बहुत बढ़िया तरीके से लग के आपने पढ़ाई की। इन चार महीनों में आप आठ महीनों के बराबर पढ़ाई कर सकते हो। ठीक, और इन चार महीनों में जो भी आप पढ़ते हो, ठीक है ना, मार्च अप्रैल में थोड़ा मौसम बदलता है, थोड़ा ढीला मौसम हो जाता है, टेम्परेचर थोड़ा सा नॉर्मल होने लगता है, तो दिमाग पे जो टेंशन है ना वो थोड़ी कम हो जाती है। पता नहीं कुछ बायोलॉजिकल चेंज ऐसा होता है कि दिमाग थोड़ा लाइट फील करता है। तो इन चार पांच महीनों में पढ़ी हुई चीज आपको फैब मार्च अप्रैल में बहुत बढ़िया तरीके से याद आ जाती है, आप उसको अच्छे से रिकॉल कर सकते हो। इसलिए सारे एग्जाम उस टाइम पे होते हैं, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है ना, और ऐसा होता भी है। तो बच्चों मेरी आपको यही एडवाइस है कि इस दिवाली पे अब तक जो हो गया सो हो गया, अच्छा बुरा जो हुआ सो हुआ। इस दिवाली की जो तीन चार दिन की छुट्टियां उनमें आपकी कोई क्लास नहीं होती, सब लोग दिवाली में बंद रखते हैं। आराम से बैठ के प्लान बनानी है आगे के चार पांच महीनों की, और उस प्लान को ब्लाइंडली फॉलो करना रेगुलरली। ये आप डिसाइड कर लो। मैं यकीन मानो मेरा अब तक जो हो गया सो हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अब तक पढ़ाई ठीक नहीं चली कोई बात नहीं, अब शुरू कर लो, अब शुरू कर लो, अब बिल्कुल राइट टाइम है। और चार पांच महीने इतने रेगुलर पढ़ो, एक एक मिनट यूज करो आप अपनी, ठीक, और आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। अगर आपने दिवाली गंवा दी, इस पे कोई डिसीजन नहीं लिया, एक दो महीना और ऐसे ही वेस्ट हो गया, तो आपके हाथ से ये वाला साल गया। आप इस साल में किसी भी एग्जाम को अच्छे से नहीं दे पाओगे, क्योंकि सिलेबस ही पूरा नहीं होगा। टाइम एग्जैक्टली चार पांच महीने का ही है, उसी में सिलेबस पूरा हो सकता है। अगर एक आध महीना यूं ही वेस्ट कर दिया तो आगे के बचे हुए टाइम में सिलेबस नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो बच्चों एकदम राइट टाइम है, यही मैं बताने आया था कि कहीं आप थोड़े से डरे हुए हो तो डरना बंद करो, अभी भी टाइम बचा हुआ है और एग्जैक्ट उतना ही टाइम बचा है जितना चाहिए। अब और लेट मत करो, जाग जाओ। अब आप जाग जाओ, अभी तक सो रहे थे, अब जाग जाओ और चार पांच महीने दबा के पढ़ाई करो, ठीक है बच्चों। मेरी दुआएं आपके साथ हैं, आपके लिए मैं हमेशा प्रे करता रहूंगा। जब भी आपको जरूरत पड़ेगी मैं आपके साथ खड़ा हूं, मिलूंगा, पूरी कोशिश कर रहा हूं मैं, ठीक है ना। ए वन बैच आपका आठ तारीख से वापस से रीजनरेट हो रहा है, उसको मैं रीलॉन्च कर रहा हूं, नए टॉपिक से शुरुआत होगी और रेगुलर चलेगा, ठीक है ना। जितना मैं कर सकता हूं मैं आपके लिए करूंगा, आप बस डिसीजन लेके अब से शुरू कर लो, ठीक है ना। इसी के साथ बच्चों मैं आपसे विदा लेता हूं। Happy Diwali, best of luck, पढ़ते रहो।